आज हम Set-6 लेकर आए हैं CAPF SI LDC के लिए। तो अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज ये वीडियो पूरा देखिए। और ये 6 नंबर सेट है, यानी इसके पहले हमने 5 सेट ऑलरेडी आपको दे चुके हैं, तो वो जरूर जाकर के देखिए। और जब हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले कि 1 से 5 तक आपने सेट पूरा देखा या नहीं देखा ये जरूर देखिए। कोशिश मेरी रहेगी कि मैं टीम को बोल दूंगा कि ये लाइन बाय लाइन वो आपको 5 सेट इसके आपको दे दें, ठीक है, जिससे आप पहले उन 5 सेट को देखिए और फिर यहां पर आइए। चलिए शुरुआत करते हैं कि पहला सेंटेंस है find out the error if any, यानी अगर कोई गलती है तो आप एरर फाइंड आउट करके दिखाइए। No sooner did Priya get her report card when she started jumping with joy. क्या एरर है, बस इतना आपको फाइंड आउट करना है, ग्रामेटिकल एरर। देखिए जब जब पॉइंट आएगा ना वो मैं समझाता चलूंगा आपको। देखिए जब भी आप नो सुनर देखिए ना, तो नो सुनर एक ऐसा कंजंक्शन है जो पेयर में आता है, जिसको आप कोरिलेटिव कंजंक्शन कहते हैं, ठीक है। तो ये पेयर में आते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि नो सुनर अपने साथ Then लेकर आता है, यानी अगला जो कंजंक्शन होगा वो कौन होगा आपके साथ, Then, यानी नो सुनर के साथ Then आता है। हार्डली, स्कार्सली के साथ व्हेन आता है। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि हार्डली और स्कार्सली दिखेगा तो हम व्हेन लगाएंगे और नो सुनर लिखेगा तो, नो सुनर दिखेगा तो Then लगाएंगे। कैसे याद करिएगा जरा देखिए, Then बेसिकली कॉम्परेटिव डिग्री के साथ आता है। तो मैं एक छोटा सा ट्रिक बता देता हूं कि सुनर बेसिकली सून का कॉम्परेटिव डिग्री है, सून का कॉम्परेटिव कौन सा हो जाएगा, सुनर हो जाएगा। तो भैया सुनर है तो आगे Then आएगा। तो देखिए यहां पर कि व्हेन गलत हो जाएगा, यहां पर आपको क्या लिखना है, Then लिखना है। तो देख लीजिए कहां पर है, डी पार्ट में। तो एरर हमारा से पार्ट में हो गया, डी पार्ट में। देखिए आज मैंने आंसर नहीं लगाए हैं, मतलब कि जो आंसर वाला एक स्लाइड होता है वो सिर्फ वोकैबुलरी वाले सेक्शन में लगाए, जिसमें हम डिटेल वोकैबुलरी कम टाइम में आपको सिखा सकें, ठीक है। नेक्स्ट है the weather is much more warmer than it was a few days before. अब जरा देखिएगा कि इसमें एक्चुअली अगर एरर करने जाएंगे तो दो एरर है। देखिए यहां पर वाज ना सिंपल टेंस को है, तो ये सिंपल टेंस के साथ बिफोर नहीं लगाते, अगो लगाते। लेकिन इसके पहले ही एक एरर है, तो इस बात को थोड़ा सा आप कर सकते हैं, आप उसके पहले आइए। देखिए इसमें क्या एरर है, ध्यान रखिएगा, डबल सुपरलेटिव डबल कॉम्परेटिव, ठीक है, कभी भी इस्तेमाल आपका नहीं होता है, ना तो डबल कॉम्परेटिव यूज कर सकते हैं ना डबल सुपरलेटिव यूज कर सकते हैं। तो यहां पर देखिएगा कि वार्मर आपका कॉम्परेटिव डिग्री है और इसके साथ साथ सुपरलेटिव डिग्री, हम माइक को देख रहे थे कि माइक लगाया मैंने या नहीं, ठीक है, तो यहां पर यह भी कॉम्परेटिव डिग्री है। अब दो दो कॉम्परेटिव डिग्री हो गए, इधर वार्मर भी और उधर मोर भी, तो एक साथ दो कॉम्परेटिव तो इसको आप हटा दीजिए। अब अगला चलिए कि कॉम्परेटिव के साथ आप मच लगा सकते हैं इंफेटिक बनाने के लिए, सेंटेंस को थोड़ा सा जोर देने के लिए आप मच का यूज कर सकते हैं। तो अब इसमें हमारा एरर हो गया कि देखिए इस वाले एरर को इग्नोर करिएगा, ये एरर इसके साथ जाइएगा, तो मोर लगा है आपका ए पार्ट में, तो गलती आपका मिल गई। I hope ये पॉइंट समझ में आएगा कि डबल सुपरलेटिव और डबल कॉम्परेटिव यूज नहीं होता है। आगे जो हमने बताया कि अगर वॉज वर लगा है या वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी है तो हम उसके साथ अगो लगाते हैं, बिफोर नहीं लगाते हैं। ये बात भी ध्यान रखिएगा, गलती ये भी है। जो एसएससी मानेगा, जो सीएपीएफ मानेगा, जो कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव एग्जाम का जो अथॉरिटी है मानेगा, हमको उसके हिसाब से चलना है, ठीक है। चलिए अब आते हैं fill in the blanks. You are dash responsible for this condition, themselves, yourself, itself, myself. देखिए भैया कह रहा है कि तुम खुद इस कंडीशन के लिए जिम्मेवार हो, तो यहां पर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, तो आपको थोड़ा सा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन समझना पड़ेगा कि आई का रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन माई सेल्फ होता है, आई का माई सेल्फ होता है, यू का दो होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि यू का यूज सिंगुलर के लिए भी करते हैं, प्लूरल के लिए भी करते हैं। तो ये बने योर सेल्फ और एक बने योर सेल्फ, दो बन जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से अगर इट की बात करिए तो इट से बनेगा इट सेल्फ, अगर बाकी आपका देम सेल्फ तो वो बनेगा दे के साथ, तो दे का क्या होता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, ओहो सॉरी, दे का रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होता है, देम सेल्फ होता है। तो ये चीजें हमको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो यहां पर यू के साथ आपका क्या आएगा, योर सेल्फ आएगा। थोड़ा सा आवाज मेरा भारी हो गया है and I don't know why. Again है you dash carry all the books to school daily, आपको सारे बुक्स डेली स्कूल कैरी करने हैं। देखिए आज बार बार ना मुझे लग रहा था कि एक आध क्वेश्चंस आपके लिए रहने देना है, सो that आप इसका जवाब कहां देंगे, कमेंट्स में देंगे। You have not carry all the books to school daily, you would not, you ought not, you need not. कौन सा इसमें सही है आप लोग ना कमेंट करा करिए। और आ, अगर आज ये पब्लिश हो जाएगा, जब मैं शूट कर रहा हूं हमको पब्लिश हो जाएगा सात बजे, तो मैं इसका जवाब नेक्स्ट क्लास से पहले दे दूंगा आपको कमेंट में ही। तो थोड़ा सा दिमाग जरूर लगाइएगा, ठीक है। कमेंट के थ्रू ही आपको मैं इसका आंसर्स भी कर दूंगा, अदरवाइज आपके जो कमेंट्स आएंगे ना वो मैं नेक्स्ट क्लास में ऐड कर दूंगा अपने क्लास में, ठीक है, सो that हमें पता चले कि ये क्वेश्चंस का जवाब कितने लोगों ने दिया और इसका सही जवाब क्या होगा।
चलिए एक्टिव पैसिव देखिए, the room was cleaned, the room was cleaned. अब इसको पैसिव वॉइस में करना है, सॉरी ये पैसिव वॉइस दिया हुआ है, इसको एक्टिव में करना है। अब आप कहेंगे सर आपको कैसे पता चल गया पैसिव वॉइस में दिया है, तो इसका एक ट्रिक हमने बताया था कि आप बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। अब मतलब ये जान लेते हैं कि बी का मतलब होता है हमारा is, am, are, was, were, be, be, being, been. तो देखिए इंग्लिश लैंग्वेज में अगर इन सभी वर्ब्स के साथ, इन सभी वर्ब्स के साथ अगर आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म दिख जाए, ध्यान रखिएगा थर्ड फॉर्म दिख जाए तो वो सेंटेंस पैसिव वॉइस में। तो हमने देखा कि यार वॉज के साथ लगा हुआ है यानी सेंटेंस पैसिव वॉइस में। और पैसिव वॉइस का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमको बताना हो कि कोई काम जो किया गया है उसमें डूअर दिया नहीं है। तो देखिए कह रहा है कि रूम वाज क्लीन, रूम की सफाई हुई थी। The cleaner clean the room, the room should be clean, I clean the room और समवन क्लीन द रूम। देखिए यहां दिया नहीं है कि बाय होम, नहीं दिया है कि बाय होम किसके द्वारा किया गया, तो आप अपनी मर्जी से कोई पर्सनल नहीं ले लीजिएगा कि आई क्लीन यू क्लीन, ठीक है। आप सिंपली करिए someone clean the room, someone clean the room. ध्यान रखिएगा कि अगर वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस में दी हुई है, ये पैसिव वॉइस है, तो इसका एक्टिव वॉइस we to से बनेगा, या नेगेटिव बनाएंगे तो डिड के साथ नॉट लगेगा, फिर we one लगेगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, बस ये चीजें याद रखिए आप लोग। तो सही जवाब डी हो गया। आगे बढ़ते हैं। Please enter by the left door, कृपया बाएं दरवाजे से अंदर आइए। देखिए जब भी आपको प्लीज वाला सेंटेंस करना हो तो आप ज्यादा टेंशन मत लीजिए। इसका पैसिव वॉइस जो होता है ये हमारा एक्टिव वॉइस होगा, पैसिव वॉइस जो होगा ये होगा यू आर रिक्वेस्टेड टू से शुरू होगा, यू आर रिक्वेस्टेड टू। अब देख लीजिए कि कहां लगा यू आर रिक्वेस्टेड टू, तो आंख बंद करके आप सही जवाब कर सकते हैं। तो बी होगा you are requested to enter by the left room. कोई चेंजेस इसमें ज्यादा नहीं होते, बस यू आर रिक्वेस्टेड टू लगाइए और एक्टिव वाला प्लीज के अलावे, ठीक है, जो प्लीज और कभी-कभी काइंडली लगा रहेगा, तो ये दोनों वर्ड को हटा देना। अब इसके पीछे का लॉजिक समझा देता हूं कि जब आप रिक्वेस्ट वर्ड का यूज करते हो तो इसमें काइंडली और प्लीज ऑटोमेटिक आ जाता है, ध्यान रहेगा। चलिए नेक्स्ट है find out the meaning of given idioms. Idiom का मतलब बताना एट द इलेवेंथ आवर, क्या इसका मतलब सुबह ग्यारह बजे होता है, रात को ग्यारह बजे होता है, at the very last minute होता है, वन आवर बिफोर मिडनाइट होता है। देखिए कितना लॉजिकली ये क्वेश्चन दिया गया है कि अगर हमें ईडियम के रूप में नहीं पता है तो हमें लगेगा सर ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, जब तक हमें नहीं। ठीक, अब आते हैं कि एट द इलेवेंथ आवर का मतलब होता है अंतिम क्षण में। हिंदी में क्या लिख सकते हैं आप, अंतिम क्षण में।
अंतिम क्षण में, यानी बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे, तो at the very last minute. जैसे she always comes at the last hour, she always comes at the last hour, वो हमेशा अंतिम क्षण में आती है। आई होप समझ में हो गया होगा और याद भी हो गया होगा। जरा देखिएगा, एक्चुअली होता क्या है कि चेंज होने के लिए जैसे 12 है, 11 है, तो ये 11 बजे इस वाले की बात कर रहा है, कुछ भी चीजें चेंज होती है तो इसी 11 बजे चेंज होती है, ठीक है। दैट इज वाई कि अंतिम क्षण है, क्योंकि आगे से ये चीजें क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। चलिए next, to take a chill pill, सुना है किसी को बोलते हुए take a chill pill dad, ये मूवीज वगैरह में स्पीकिंग में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, take a chill pill dad. चलिए, तो टेक अ चिल पिल का मतलब क्या होगा? To ask a doctor for medication, to drink cold water, to gulp a tablet for a cold and to calm down. तो to take a chill pill का मतलब क्या होगा? टू काम डाउन, क्या हो जाइए, शांत हो जाइए। चलिए नेक्स्ट है choose the correct one word substitutions for given words और phrases. Okay, a group of stars क्या कहते हैं इसको? कांग्रेगेशन कहते हैं, एस्ट्रोनॉमी कहते हैं, प्लैनेट्स कहते हैं, कॉन्स्टेलेशन कहते हैं, क्या कहते हैं? चलिए, तो हमने जैसे बोला था शुरू में ही, ये सारे वर्ड्स हमें जल्दी से थोड़े से समझने हैं। तो देखिए इन सभी वर्ड का मीनिंग आपको आई होप पूरा का पूरा स्क्रीन पे आ गया। ये सही जवाब है कॉन्स्टेलेशन। सही जवाब क्या है आपका? हम सभी को समझते हैं मीनिंग के रूप में। तो कांग्रेगेशन का मतलब होता है the act of coming together in a crowd और ग्रुप या गैदरिंग, आप इसको कह सकते हैं। एक जगह इकट्ठा होना या लाइक एक जगह एकत्रित होना, इसको हम कहते हैं कांग्रेगेशन। नेक्स्ट है एस्ट्रोनॉमी। एस्ट्रोनॉमी क्या होता है? Scientific study of the sun, moon, stars. नक्षत्रों, सूर्य, ग्रहों तथा चंद्रमा का वैज्ञानिक अध्ययन को हम एस्ट्रोनॉमी कहते हैं। एंड प्लैनेट्स क्या है? A very large round objects in a space that moves round the sun और अनदर स्टार। यानी प्लैनेट का मतलब हिंदी में हम ग्रह कह देते हैं। और बाकी हो गया कि जो, अ, सन के या दूसरे स्टार के अराउंड चक्कर लगाते हैं, that is called planets. And का मतलब होता है constellation is a group of stars that appears to form a pattern और picture like Orion of great hunter, Leo the lion, Taurus. तो ये अलग-अलग तरह का है, ठीक है। Taurus the bull. Constellations are easily recognizable pattern that help people orient themselves using the night sky. I hope कि ये सभी का मतलब आपको समझ में आया कि ग्रुप ऑफ स्टार को हम क्या कहेंगे, कॉन्स्टेलेशन कहेंगे। चलिए नेक्स्ट है हमारा प्लेस वेयर कॉइन्स, मेडल्स और टोकन्स आर मेड। क्या कहते हैं इसको? कास्टिंग कहते हैं, मिल कहते हैं। देखिए मिल तो आप कोई भी चीज को कह सकते हैं जहां पे कोई चीज प्रोड्यूस होता है, कोई चीज बनता है, जैसे धान वाली मिल होती है, चूड़े वाली मिल होती है, अगर गांव की भाषा में बिल्कुल मैं बोलूं। वर्कशॉप वो होता है जहां पे या तो नए लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है या साथ ही साथ वहां पर कोई चीजें रिपेयर होती है या लाइक नए तौर पे बनता है, ठीक है, दोनों चीज होता है आपका। तो ये वर्कशॉप हो गया। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? मिंट। क्या होगा? Mint. In Hindi it is called टकसाल।
टकसाल, ठीक है, ये हिंदी में इसका मीनिंग होता है। आई होप ये समझ में आ गया। ओहो, ये तो बड़ा राउंड एंड राउंड हो गया, हमने सोचा इस पे काम करेगा तो हम कुछ आपको दिखाते। चलिए, आई होप ये 10 सेंटेंसेस आपके एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होगा एंड जब भी आप एग्जाम देने जाएंगे तो इस तरह के क्वेश्चंस ही आपके एग्जाम में आते हैं। ज्यादा से ज्यादा मैं चाहूंगा कि आप लोग चैनल से जुड़िए, साथ ही साथ हमारा पेड एप्लीकेशन भी totalexam प्लस ऐप पर है, यहां जाके totalexam प्लस ऐप को इंस्टॉल कर, कर सकते हैं। तो totalexam प्ले स्टोर पे जाइए, totalexam प्लस, ये हमारा जहां पर आपको कोर्सेज हमारे मिल जाते हैं, और एक हमारा है totalexam टेस्ट, जहां पे आप हमारे मॉक टेस्ट ले सकते हैं, totalexam टेस्ट। तो ये दोनों ऐप आपको मिलेगा, ये भी ऐप है और ये भी हमारा ऐप है, तो ये दोनों ऐप आपको मिलेंगे गूगल प्ले स्टोर पे। तो जाइए इंस्टॉल करिए और सीखना शुरू करिए, अपना रिवीजन शुरू करिए। धन्यवाद, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। Thank you.